गाइज मुझे एक ही टाइप का काफी कमेंट आ रहा था। इस भाई का कहना है कि सर क्या खरगोश और खरहा दो होते हैं, प्लीज रिप्लाई जरूर करें। और इस भाई का कमेंट है कि सर हेयर और Rabbit एक ही है या इनकी प्रजाति और खान पान अलग अलग है और हमें जंगली Rabbit रखना चाहिए या नहीं। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ हंड्रेड परसेंट क्लियर करने वाले हैं कि खरहा और खरगोश में क्या अंतर होता है, ये दोनों अलग अलग प्रजाति के हैं या एक ही, और हम हेयर यानी kharha Pala sakte hain या नहीं। तो गाइस सब कुछ इजी और सरल तरीके से देखने और जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ एंड तक। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको खरहा और खरगोश में डिफरेंट करना आसानी से मालूम हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरके मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस मैं Rabbit से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ Rabbit से रिलेटेड कुछ न कुछ नई जानकारी जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइस ज्यादा बातें ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम ये क्लियर कर लेते हैं कि क्या खरहा और खरगोश यानी हेयर और Rabbit एक ही प्रजाति के होते हैं या अलग अलग। तो इसका आंसर है अलग अलग। गाइस आपको भले ही दोनों एक से ही नजर आए पर दोनों एक जैसे दिखने वाले अलग अलग प्रजाति के अलग अलग नस्ल के जानवर होते हैं। दोनों दिखते तो हूबहू एक जैसे ही हैं पर दोनों में काफी अंतर होता है। आइए दोनों के अंतर को थोड़ा बारीकी से जान लेते हैं, जिससे आपको दोनों के बारे में आसानी से पता करने में कोई दिक्कत ना हो, कौन हेयर यानी खरहा है और कौन Rabbit यानी खरगोश। नंबर वन, Rabbit और हेयर के बच्चों में अंतर। गाय जब खरगोश बच्चे देते हैं तब उनके बच्चों की आंखें बंद होती है, जो 9 से 12 दिन के बीच में खुलती है और सभी बच्चे बिना बालों के एकदम नंगे पैदा होते हैं। और वहीं उसके विपरीत हेयर के बच्चों की आंखें पैदा होने के तुरंत बाद खुल जाते हैं और उनके शरीर पर बाल भी होते हैं। जिस तरह से गिनी पिग के बच्चों के शरीर पर बाल होती हैं और उनकी आंखें खुली होती हैं, उसी तरह से हेयर के बच्चों की आंखें भी खुली होती हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो खरगोश का बच्चा है या खरहा का। नंबर टू, रहन सहन में अंतर। गाय खरगोश अक्सर खुले में रहते हैं और वो खुद ही जमीन के अंदर गड्ढे खोदकर उसमें बिल बनाकर उसी में रहते हैं और बच्चे भी देते हैं। लेकिन वहीं खरहा दूसरों के खुदे हुए बिल में रहते हैं या फिर जमीन के ऊपर ही गड्ढे या झाड़ी में छिपे रहते हैं और वहीं बच्चों को जन्म वगैरह भी देते हैं। इससे भी आपको पता चल सकता है कि वो Rabbit है या hare. Number three, speed. Guys kharha की स्पीड भी खरगोश की स्पीड से ज्यादा होती है और खरहा खरगोश के मुकाबले बहुत तेज भागते हैं, जिन्हें पकड़ना काफी डिफिकल्ट होता है। नंबर फोर, साइज में अंतर। गाइस हेयर यानी खरहा की औसतन लंबाई चौड़ाई Rabbit यानी खरगोश से ज्यादा होती है और हेयर के कान की लंबाई भी खरगोश की कान की लंबाई से ज्यादा होती है। हेयर के बड़े और उठे हुए कानों को देखकर भी आप पता कर सकते हैं कि वो खरहा है। नंबर फाइव, पेट के तौर पर पालना। गाइस आप Rabbit यानी खरगोश को पेट के तौर पर आसानी से पाल सकते हैं और उन्हें इजीली मैनेज भी कर सकते हैं। वहीं आप हेयर यानी जंगली खरगोश को यानी खरहा को आसानी से नहीं पाल सकते हैं। गाइस मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आप हेयर यानी खरहा को नहीं पाल सकते हैं, आप जंगली खरगोश यानी खरहा को भी पाल सकते हैं, पर उसके लिए आपको थोड़ी अधिक जानकारी, समय और मेहनत ज्यादा करना होगा। बट वहीं आप Rabbit को इजीली पाल सकते हैं।
और गाइज अनजान होने के बाद चाहे खरहा हो या खरगोश, दोनों ही बहुत ज्यादा डरते हैं और डर की वजह से हार्ट अटैक होकर अचानक मरने की समस्या दोनों में ही बहुत ज्यादा होती है। तो गाइज कहने का मतलब है कि आपको Rabbit के मुकाबले हेयर पालने में थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी बस, बट आप दोनों को अपने अकॉर्डिंग अगर मैनेज कर पाएंगे तो पाल सकते हैं। तो गाइज I hope कि अब आपका काफी सारा डाउट क्लियर हो गया होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे आपका प्यार और सपोर्ट हमें मिलता रहे और हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल वीडियो लेकर आते रहें। और गाइज Rabbit से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर हम आपके कमेंट का रिप्लाई यहाँ नहीं दे पाए तो संडे कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट को पिक करके रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।